हेलो फ्रेंड्स, तो आज ये एनवायरनमेंट की जितनी भी अभी तक लेक्चर हुई है, जितने भी बेसिक्स हो गए हैं, उसके बेसिस पे जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं, चाहे स्टेट पीसीएस में चाहे यूपीएससी में, वो सारे आज हम लोग करेंगे। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं। जितने भी पचास साठ क्वेश्चन हैं लगभग प्रीवियस ईयर के, स्टेट पीसीएस में जो भी आया हो, चाहे बीपीएससी हो, UPPCS हो, राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस हो या झारखंड पीसीएस हो, और यूपीएससी में जितने भी क्वेश्चन आए हैं वो सब हम क्वेश्चन करेंगे आज, जितने भी अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है एनवायरनमेंट में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले नंबर क्वेश्चन देखिए, UPPCS 2006 में आया हुआ है ये क्वेश्चन। तो एनवायरनमेंट रेफर्स टू, एनवायरनमेंट का मतलब क्या हुआ था, हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि एनवायरनमेंट मीन्स जो भी आसपास में आपका बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट है वो उसी को एनवायरनमेंट बोलते हैं। तो इसमें देखते हैं, the natural world of land, water, air, plants and animal that exist around it, yes ये भी करेक्ट हो सकता है। The sum total of condition which surrounds human being at a given point of time, फिर थर्ड हो गया, यानी ये भी करेक्ट हो सकता है। The interacting system of physical, biological and cultural element which are interlinked, ये भी हो सकता है, यानी तीनों का तीनों करेक्ट है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। तो एक का हो गया डी। फिर सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, ये बीपीएससी 2011 में आया है। Environment is a composite state of biotic factor, physiographic factor और एबायोटिक फैक्टर, यानी तीनों का कॉम्बिनेशन है। तो यस डी, यहाँ दूसरा का भी डी ऑप्शन हो जाएगा। अब तीसरा क्वेश्चन है ecology. Ecology is the study of relationship between किसके बीच में, बायोटिक और एबायोटिक के बीच में जो इंटरेक्शन हो रहा था उसी का स्टडी को बोलते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं पहला option organism and environment, second option man and forest, soil and water, husband and wife. तो ये तो किसी भी तरीके से सही नहीं है। फिर हो गया सॉइल एंड वाटर, ये ये भी करेक्ट हो सकता है, ये भी करेक्ट हो सकता है, लेकिन सबसे बेस्ट जो यहाँ पे आंसर होगा, मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर जो होगा, ऑर्गेनिज्म और इन्वायरमेंट के बीच का जो इंटरेक्शन होता है, यानी उसके बीच का जो रिलेशनशिप होता है, उसी का स्टडी को क्या बोलते हैं, इकोलॉजी। तो ए ऑप्शन हो जाएगा थर्ड का ए। ये UPPCS 2014 में क्वेश्चन आया है ए। फिर है the term ecosystem was proposed by, तो इकोसिस्टम टर्म जो प्रपोज किया गया है ए जी टेंसले ने प्रपोज किया था, ये हम लोग पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। तो ए जी टेंसले यानी डी ऑप्शन, यानी चार का हो गया डी। ये उत्तराखंड पीसीएस में पूछा है 2005 में। फिर पांचवा क्वेश्चन है, which of the following is not true about the ecosystem, यानी यहाँ पे not true के बारे में पूछ रहा है, ना कि ट्रू के बारे में।
तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है it represents all living organism and the physical environment in any given space time limit, yes ये करेक्ट है। It is a functional unit, yes it is a functional unit and structural unit of nature, ये हम लोग पढ़ चुके हैं already. It has own productivity, yes इसका खुद का प्रोडक्टिविटी होता है। और it is a close system, तो नहीं ये क्लोज सिस्टम नहीं है, ये एक ओपन सिस्टम है, इसका कोई बाउंड्री नहीं होता है, इसलिए एक ओपन सिस्टम है ना कि क्लोज सिस्टम। तो यहाँ पे पाँच का आंसर हो जाएगा आपका डी। तो ये U P P C S two thousand fourteen में ये क्वेश्चन पूछा है। तो ये आप देख सकते हैं कितना सिंपल सिंपल क्वेश्चन आ रहा है। अगर आपका एक बार बेसिक क्लियर है तो आप आराम से ये सब क्वेश्चन डील कर सकते हैं। फिर एक और छठा क्वेश्चन है, सिमिलर टू पांचवा क्वेश्चन के जैसा है कि which of the following is not correct, not correct पूछ रहा है यहाँ पे अबाउट द इकोसिस्टम। तो पहला it comprises both abiotic and abiotic biotic component, yes ecosystem में दोनों कंपोनेंट होते हैं, एबायोटिक और बायोटिक, तो ये करेक्ट है। फिर it has its productivity, yes इसका खुद का प्रोडक्टिविटी होता है। It is a close system, नहीं अभी हम लोग पढ़े थे कि ये एक ओपन सिस्टम होता है, तो ये रॉन्ग है। It is a natural resource system, yes भी ये भी करेक्ट है। तो यहाँ छः का ऑप्शन हो गया सी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे पूछ रहा है not correct के बारे में, यानी इनकरेक्ट कौन सा है। तो ये U P P C S two thousand fifteen में पूछा है, यानी आप देख सकते हैं सेम क्वेश्चन रिपीट किया है, दो हज़ार टू थाउजेंड फोर्टीन में भी पूछा है, टू थाउजेंड फिफ्टीन में भी क्वेश्चन पूछा है। अब सातवां क्वेश्चन देखते हैं, which four components constitute an ecosystem. तो हम लोग पढ़े हैं कि जो इकोसिस्टम का कंपोनेंट होता है वो होता है एबायोटिक कंपोनेंट और बायोटिक कंपोनेंट, तो वही हम लोग देखेंगे। तो पहला ऑप्शन है water, carbon, oxygen, sulphur, yes ये भी करेक्ट हो सकता है। सॉइल, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, रेनफॉल, ये भी हो सकता है। Abiotic material, producer, consumer and decomposer. लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं वाटर हो गया, कार्बन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, सल्फर हो गया, ये सब सारे के सारे केवल एबायोटिक कंपोनेंट है, एबायोटिक कंपोनेंट। लेकिन इकोसिस्टम में दोनों कंपोनेंट होता है, एबायोटिक भी होता है, बायोटिक कंपोनेंट भी होता है। फिर उसी तरह से सॉइल, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, रेनफॉल, ये सारे के सारे ये भी एबायोटिक कंपोनेंट है। यहाँ पे देखिए एबायोटिक मटेरियल हो गया, प्रोड्यूसर, कंज्यूमर, डिकम्पोजर, ये सब क्या हो गया, बायोटिक कंपोनेंट। यानी यहाँ पे क्या हो गया कि बायोटिक कंपोनेंट भी है और एबायोटिक कंपोनेंट भी है। और एक और ऑप्शन होगा उसको भी देख लेते हैं। तो ये देखिए हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स, बैक्टीरिया, पैरासाइट्स, यानी यहाँ पे केवल बायोटिक कंपोनेंट है, बायोटिक कंपोनेंट। तो इकोसिस्टम में क्या होता है, बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट दोनों जहाँ पे होगा वही होगा इकोसिस्टम। तो यहाँ पे केवल बायोटिक है, ए ऑप्शन और बी ऑप्शन में केवल एबायोटिक था, तो सबसे मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर जो होगा वो होगा सी, क्योंकि यहाँ पे एबायोटिक कंपोनेंट भी है और बायोटिक कंपोनेंट भी है। तो यानी सात का आंसर हो गया सी। तो ये आप देख सकते हैं झारखंड पीसीएस 2016 में ये क्वेश्चन पूछा है। फिर अब आठवां क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि which of the following is the best description of the term ecosystem, यानी इकोसिस्टम का बेस्ट डिस्क्रिप्शन क्या है। तो एक community of organism interacting with one another, yes ये हो सकता है। That part of earth which is inhabited by a living organism that is called habitat.
इसे हैबिटेट बोलते हैं। जहाँ पे भी कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म रहता है जिस प्लेस में, उसे हैबिटेट बोलते हैं। एक कम्युनिटी ऑफ ऑर्गेनिज्म, यानी ये नहीं होगा, एक community of organism together with the environment in which they live, यानी एक कम्युनिटी ऑफ ऑर्गेनिज्म जिसमें वो क्या करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, organism together with the environment in which they are live. फिर हो गया चौथा जो हो गया flora and fauna of geographical area, geographical area. तो हम लोगों ने क्या पढ़ा था, पहला अगर ऑप्शन देखेंगे तो एक community of organism interacting with one another, इसे क्या बोलते हैं, कम्युनिटी, कम्युनिटी। तो ये भी ऑप्शन सही नहीं होगा। Flora and fauna of a geographical area, ये भी नहीं होगा। तो अब लास्ट बचा है सी ऑप्शन कि एक community of organism together with the environment, यानी जहाँ पे कोई कम्युनिटी क्या करता है, आपस में इंटरेक्शन करता है और अपने आसपास के इन्वायरमेंट से इंटरेक्शन करता है, उसी को क्या बोलते हैं, इकोसिस्टम। तो आठ का ऑप्शन हो जाएगा सी, यानी आठ का करेक्ट आंसर हो गया सी। तो ये आप देख सकते हैं यू यूपीएससी में ये पूछा है, सॉरी ये यूपीएससी में पूछा है, यानी IAS के एग्जाम में पूछा है 2015 में। तो ये आप देख सकते हैं कि यूपीएससी भी कभी-कभी सिंपल क्वेश्चन पूछ लेता है कि यूपीएससी दो टू थाउजेंड फिफ्टीन में ही पूछा है ये क्वेश्चन, कितना सिंपल क्वेश्चन है कि डायरेक्ट डेफिनेशन से पूछा है क्वेश्चन। अब नम्मा जो क्वेश्चन है वो है which of the following is an artificial ecosystem. Artificial ecosystem कौन सा है? तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे टाइप ऑफ इकोसिस्टम के बारे में। तो टाइप ऑफ इकोसिस्टम अभी तक हम लोगों ने नहीं, नहीं पढ़ा है, लेकिन फिर भी कुछ एक ओवरव्यू देख लेंगे और उसके बाद में इस नेक्स्ट लेक्चर जो आएगी वो टाइप ऑफ इकोसिस्टम पे ही आएगी। तो ये ज़्यादा हार्ड नहीं है क्वेश्चन, इसलिए मैं इसको करा रहा हूँ यहाँ पे कि टाइप ऑफ इकोसिस्टम जो होता है, टाइप ऑफ इकोसिस्टम एक तो हो सकता है, एक होता है यानी सोर्सेस के आधार पे, यानी कहाँ पे लाई कर रहा है वो इकोसिस्टम, उसके बेसिस पे डिवाइड किया गया है दो तरीके से। एक होता है टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम जैसे हो गया एग्जांपल इसका हो गया ग्रासलैंड हो गया, फिर डिजर्ट इकोसिस्टम हो गया, और भी बहुत सारे। तो ये सब हो गया टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, यानी लैंड पे जो इकोसिस्टम होगा उसे बोलेंगे टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम। दूसरा होता है मरीन इकोसिस्टम, यानी वाटर बॉडी को बोलते हैं मरीन इकोसिस्टम। मरीन इकोसिस्टम में जैसे हो गया आपका क्या चीज़, पॉन्ड हो गया, रिवर हो गई, लेक, ये सब क्या हो गया मरीन इकोसिस्टम सेक्टर। और एक होता है कि इस बेसिस पे भी क्लासीफाई किया गया कि मैनमेड है या नेचुरल है। तो इसके बेसिस पे भी दो तरीके का हो सकता है, एक नेचुरल हो गया, नेचुरल जैसे ओशियन हो गया, ओशियन क्या हो गया, नेचुरल इकोसिस्टम हो गया। उसी तरह से आर्टिफिशियल यानी मैनमेड हो सकता है, आर्टिफिशियल जैसे कि आपका राइस फील्ड, राइस फील्ड ये क्या हो गया, यानी जो धान की खेती होती है वहाँ पे पानी होता है उसको क्या बोलेंगे, आर्टिफिशियल इकोसिस्टम। उसी तरह से आप गार्डन हो गया, गार्डन क्या हुआ आप खुद से बनाते हैं यानी मैनमेड हो गया, तो ये आर्टिफिशियल इकोसिस्टम है। तो ये आप देख सकते हैं क्वेश्चन में आप।
Which of the following is an artificial ecosystem? तो rice field, yes rice field क्या है, आर्टिफिशियल इकोसिस्टम। बाकी क्या फॉरेस्ट हो गया, ग्रासलैंड हो गया, लेक हो गया, ये सब क्या है, नेचुरल इकोसिस्टम है। आइए यानी नाइन का हो गया ए ऑप्शन। ये UPPCS 2016 में ये क्वेश्चन आया है। दसवां नंबर क्वेश्चन है, the number of organism that can be supported by environment in a given area is known as, यानी किसी भी एनवायरनमेंट में कोई गिवन एरिया कितने नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म को सपोर्ट कर सकता है उसे बोलते हैं कैरिंग कैपेसिटी। बी, यानी दस का ऑप्शन हो गया बी। ये उत्तराखंड पीसीएस 2012 में पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन को आपको ध्यान रखना है दस नंबर वाले को कि किसी कोई भी एनवायरनमेंट का एक पर्टिकुलर एरिया कितने नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म को सपोर्ट कर सकता है उसे बोलेंगे कैरिंग कैपेसिटी उस एनवायरनमेंट का। तो इसे ध्यान रखना क्योंकि आगे किसी भी स्टेट पीसीएस या यूपीएससी में पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन फिर से। फिर ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि which one of the following term describe not only the physical space occupied by an organism but also its functional role in the community of an organism. यानी जो केवल फिजिकल स्पेस जो होता है किसी ऑर्गेनिज्म का केवल उसको डिस्क्राइब नहीं करता बल्कि उसका फंक्शनल रोल को भी डिस्क्राइब करता है, तो उसे क्या बोलते हैं, इकोलॉजिकल नीश। हम लोग पढ़ चुके हैं ये क्वेश्चन ऑलरेडी, हम लोग ये पढ़ चुके हैं और इकोलॉजिकल नीश क्या होता है। तो इसका ऑप्शन हो गया बी, ग्यारह का बी। तो यूपीएससी 2013 में पूछा, यानी यूपीएससी ने भी पूछा है, यानी IAS के एग्जाम में ये पूछा गया, IAS के प्रीलिम्स में यूपीएससी 2013 में। तो ये आपको ध्यान रखना कि ये सब सिंपल सिंपल भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं यूपीएससी में। फिर बारह नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं। बारह नंबर क्या है, which one of the following ecosystem cover the largest area of the earth surface. तो आप पढ़े होंगे कि अर्थ का जो है, अर्थ का सेवेंटी परसेंट एरिया जो है वाटर बॉडी से ढका हुआ है, वाटर बॉडी है, यानी क्या हो गया, मरीन इकोसिस्टम। यानी सबसे बड़ा एरिया जो है अर्थ का वो क्या हो गया, वो मरीन इकोसिस्टम, यानी बारह का डी। ये आपका यूपी पीसीएस 2003 में पूछा गया है। फिर तेरह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following is the largest ecosystem of the world. फिर उसी का रिपीटेशन है, तो ये भी देखिए यूपी पीसीएस 2014 में पूछा गया, ये 2003 में पूछा गया था, नहीं है वही क्वेश्चन को रिपीट किया गया। तो वहाँ पे मरीन दिया था, यहाँ पे ओशियन दिया है, तो ओशियन हो गया थर्टीन का ये। अब फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि which one of the following does not help, यानी हेल्प नहीं करता है मेंटेनिंग इकोलॉजिकल बैलेंस, यानी इकोलॉजिकल बैलेंस करने में हेल्प नहीं करता है। तो कौन सा हो सकता है इसमें, cutting a forest, afforestation. Afforestation अगर आप करेंगे यानी पेड़ पौधे लगाएंगे तो क्या होगा, पेड़ पौधे लगाना मतलब क्या हो गया, आप इकोलॉजिकली बैलेंस होगा। रेन वाटर मैनेजमेंट, इससे भी इकोलॉजिकल बैलेंस रहेगा। फिर बायो, बायोस्फीयर रिजर्व, ये भी इकोलॉजिकल बैलेंस के लिए ही है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, कटिंग फॉरेस्ट की आप डिफॉरेस्टेशन करेंगे, पेड़ पौधे को काट देंगे तो उससे क्या हो जाएगा, इकोलॉजिकल इम्बैलेंस क्रिएट हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन हो गया ए, यानी फोर्टीन का ए हो गया।
ये UPPCS 2013 में पूछा गया है क्वेश्चन। फिर देखिए 15 number question, which one of the following is one of the main causes of ecological imbalances in India. तो पहला ऑप्शन है डिफॉरेस्टेशन, दूसरा डिजर्टिफिकेशन, फ्लड्स एंड फेमिन्स और रेनफॉल वेरिएशन। तो डिफॉरेस्टेशन मेन कॉज होता है, इसका इम्पैक्ट जो होता है, ये इम्पैक्ट है ना कि कॉज है, ये इम्पैक्ट है। यानी डिजर्टिफिकेशन, जब आप डिफॉरेस्टेशन करेंगे तभी तो डिजर्टिफिकेशन हो सकता है उससे, या तो फ्लड या फेमाइन आ सकता है, या रेनफॉल में वेरिएशन हो सकता है। ये किसके कारण से होगा? मेनली डिफॉरेस्टेशन के कारण से, यानी जब पेड़ पौधे को आप काट देंगे उसके कारण से ये होता है, इकोलॉजिकली इम्बैलेंस क्रिएट हो जाता है। तो 15 का हो गया ऑप्शन ए। ये राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में पूछा गया 2012 में। The highest trophic level in an ecosystem is obtained by, highest trophic level क्या होता है? तो ट्रॉपिक लेवल हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके थे कि जो प्रोड्यूसर होता है, प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर होता है first trophic level, time first trophic level ये हो गया ट्रॉपिक लेवल। प्रोड्यूसर को कोई क्या करेगा, हर्बीवोर्स इसको कंज्यूम करेगा, हर्बीवोर्स। तो ये क्या हो गया, second trophic level, second trophic level. इसके बाद इसको कोई स्मॉल, स्मॉल कार्निवोर्स इसे कंज्यूम करेगा, स्मॉल कार्निवोर, ये हो गया थर्ड ट्रॉपिक लेवल। उसके बाद में लार्ज कार्निवोर्स हो गया, लार्ज कार्निवोर्स या तो ओमनीवोर्स। ओमनीवोर्स मीन्स जो दोनों कंज्यूम करता है, यानी हर्बीवोर्स को भी कंज्यूम करता है, प्रोड्यूसर को भी कंज्यूम करता है, यानी जो प्लांट को भी खा सकता है, यानी प्लांट पेड़ पौधे को भी खा सकता है, हरी सब्जी उब्जी को भी खा सकता है, वेजिटेबल को भी खा सकता है, और जो मांसाहारी भी होता है, यानी, यानी दूसरे ऑर्गेनिज्म को भी खाता है वो, वो तो वो हो गया ओमनीवोर्स। तो टॉप ट्रॉपिकल लेवल में जो आएगा वो ओमनीवोर्स आएगा, तो ओमनीवोर्स यहाँ पे ऑप्शन होगा सही। तो 16 का हो जाएगा सी। ये UPPCS 2002 में पूछा गया, तो ये आपको ध्यान में रखना है। Which one of the following is not, not a biotic component of ecosystem, यानी एबायोटिक कंपोनेंट के बारे में पूछ रहा है कि कौन सा एबायोटिक कंपोनेंट है, यानी कौन सा बायोटिक कंपोनेंट नहीं है। तो हम लोग पढ़े थे कि इकोसिस्टम का दो कंपोनेंट होता है, बायोटिक कंपोनेंट होता है, एबायोटिक कंपोनेंट होता है। तो वही हम लोग देखते हैं एयर, एयर क्या हो गया, एबायोटिक कंपोनेंट हो गया, और प्लांट हो गया, बैक्टीरिया हो गया, एनिमल्स हो गया, ये सब क्या हो गया, बायोटिक कंपोनेंट हो गया, बायोटिक कंपोनेंट। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है, नॉट ए बायोटिक कंपोनेंट, तो ए, एयर हो गया यहाँ पे आंसर। तो क्या हो गया, 17 का ए। ये राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में पूछा गया है 2013 में। The primary source of energy in ecobody, ecobody यानी कोई भी इकोसिस्टम वहाँ पे जो प्राइमरी सोर्स होता है किसी भी एनर्जी, प्राइमरी सोर्स जो होता है कोई भी इकोसिस्टम का, तो वो होता है सोलर एनर्जी, सी, 18 का सी। तो ये आपका UPPCS 2015 में पूछा गया। आप देख सकते हैं कितना सिंपल सिंपल क्वेश्चन है ये सब।
नाइनटीन नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, concerning the food chain. Food chain में अगर देखें तो which one of the following kinds of organism is are known as decomposer of organism. Decomposer organism के रूप में जाना जाता है, कौन सा डिकम्पोजर है? तो वायरस डिकम्पोजर नहीं होता, ये इसको एलिमिनेट कर दीजिए तो एक कंप्लीट हट जाएगा ऑप्शन सी हट जाएगा। तो बचा क्या फाइनली? बैक्टीरिया और फंजाई, यही दोनों होता है। बैक्टीरिया और फंजाई हम लोग पढ़े हुए हैं, आप वहाँ बायोजियोकेमिकल साइकिल जो पढ़े होंगे वहाँ पे भी हम लोग देखे थे कि बैक्टीरिया और फंजाई मिल करके ही ये क्या करता है, डिकम्पोजर का काम करता है। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो गया था, नाइनटीन का बी। तो ये यूपीएससी 2013 में पूछा गया क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन से आपको ये लर्न करके रखना है कि वायरस जो होता है आपका डिकम्पोजर नहीं होता है। अब ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन आप देखिए, इसमें क्या है, which one of the following are the primary consumer के बारे में पूछ रहा है। तो हम लोग क्या पढ़े थे कि प्रोड्यूसर होता है, प्रोड्यूसर को क्या करेगा, प्राइमरी कंज्यूमर ही कंज्यूम करेगा, उसका अंदर जो होगा सेकेंडरी कंज्यूमर होगा, टर्सरी कंज्यूमर होगा, इस तरह से जाते ही जाएगा फूड चेन में। तो ये प्रोड्यूसर होता है, ये प्राइमरी कंज्यूमर होता है, ये सेकेंडरी कंज्यूमर होता है, क्योंकि ये अपना भोजन क्या करेगा, फूड खुद से प्रिपेयर नहीं करता, ये दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होता है, ऑटोट्रॉप्स के ऊपर। तो कौन कौन सा ऐसा है, तो यहाँ पे देखिए प्राइमरी कंज्यूमर पूछ रहा है, यानी इस कैटेगरी में कौन सा आएगा। तो प्रोड्यूसर का एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम, ग्रास। ग्रास, और ग्रास को कौन कंज्यूम करेगा, यहाँ से हम देख अगर ऑप्शन देखें तो यहाँ पे कौन कंज्यूम करेगा, डियर। अब डियर को कौन कंज्यूम कर सकता है, टाइगर कंज्यूम कर सकता है या तो फॉक्स कंज्यूम कर सकता है। और फिर एंड्स, एंड्स क्या हो गया, एंड्स डिकम्पोजर के कैटेगरी में ही आता है, डिकम्पोजर का भी काम करता है और ये डायरेक्ट प्रोड्यूसर को भी कंज्यूम करता है। तो यहाँ पे देखिए कौन कौन सा आएगा, एक डियर हो गया, प्राइमरी कंज्यूमर के बारे में बोल रहा है, टाइगर नहीं होगा तो फोर नंबर ऑप्शन को आप एलिमिनेट कर दीजिए, तो ये डी तो हो ही नहीं सकता। अब बचा एंड्स और फॉक्स और डियर, तो फॉक्स क्या हो गया, फॉक्स हो गया सेकेंडरी कंज्यूमर में आएगा, वो प्राइमरी कंज्यूमर में नहीं आएगा, तो फॉक्स नहीं होगा, तो टू हो गया। यानी अब बचा क्या, एंड्स। एंड्स क्या होगा, ग्रास भी खाती है या तो वो डिकम्पोजर का भी काम करती है, तो ए हो गया ट्वेंटी का ए हो गया ऑप्शन ट्वेंटी का ए। ये आप देख सकते हैं यूपीपीसीएस 2006 में पूछा गया क्वेश्चन, ये तो क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी था। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन हम देखते हैं, in a food chain man is, man क्या है, man producer, not man producer नहीं है, ओनली प्राइमरी कंज्यूमर। क्या कि मैन केवल प्राइमरी कंज्यूमर है? प्राइमरी कंज्यूमर मीन्स क्या हो गया कि एक प्रोड्यूसर है, मान लीजिए प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर को क्या करेगा, प्राइमरी कंज्यूमर का कंज्यूम करेगा इसे, प्राइमरी कंज्यूमर और सेकेंडरी कंज्यूमर। तो मैन को आप कहाँ पे रखेंगे, तो अब देखिए मैन क्या कर सकता है, man means human, man means ये क्या कर सकता है, प्रोड्यूसर को भी कंज्यूम कर सकता है, नहीं आप, आप फ्रूट्स को डायरेक्ट कंज्यूम करते हैं, यानी प्रोड्यूसर हो गया ये।
तो फ्रूट्स को आप डायरेक्ट कंज्यूम करते हैं और आप गोट को भी कंज्यूम करते हैं। कुछ लोग मीट खाते हैं ना, तो गोट को भी कंज्यूम करते हैं। तो क्या हो गया, प्राइमरी कंज्यूमर भी है और सेकेंडरी कंज्यूमर भी है। तो ओनली सेकेंडरी कंज्यूमर, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। बचा क्या, primary as well as secondary consumer, तो ये डी हो गया ऑप्शन। तो इक्कीस का डी। ये आपका यूपी पीसीएस 2016 में पूछा गया है। अब हम लोग पढ़ते हैं 22 number question, ten percent law is related with. हम लोग पढ़ते हैं कि टेन परसेंट लॉ है, कौन दिया था इसे, रेमंड लिंडमैन ने, लिंडेमैन इन्होंने, या तो इसी को बोलते हैं लिंडेमैन लॉ या तो टेन परसेंट लॉ। किससे रिलेटेड है कि ये क्या बोला था कि जब भी एनर्जी ट्रांसफर होगी वन ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल में, तो केवल टेन परसेंट का ही, टेन परसेंट ही एनर्जी ट्रांसफर होगी और बाकी का हीट लॉस यानी रिस्पायरेशन में वो लॉस हो जाएगा। तो आप ऑप्शन पढ़िए, transfer of energy as a food from one trophic level to other, transfer of heat from one matter to another, ये गलत है। Transfer of water from one zone to another, ये भी गलत है, ये तो होगा ही नहीं, तो ये ए, ए हो गया। तो बाईस का ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। ये छत्तीसगढ़ पीसीएस में पूछा गया है 2016 में। फिर ट्वेंटी थर्ड नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं, इसमें क्या है कि in the marine environment, marine ecosystem में, मरीन इन्वायरमेंट का मतलब मरीन इकोसिस्टम में जो मेन प्राइमरी प्रोड्यूसर क्या होता है, तो हम लोग बोले हैं कि अभी हम लोग टाइप ऑफ इकोसिस्टम नहीं पढ़े हैं, तो वहाँ पे हम लोग पूरा डिटेल में इसके बारे में पढ़ेंगे, लेकिन फिर एक ओवरव्यू कम से कम जान लीजिए कि जिस तरह से टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में यहाँ पे ट्री होता है, ग्रास होता है, उसी तरह से मरीन इकोसिस्टम में जो मेन इंपॉर्टेंट यानी प्रोड्यूसर होता है वो होता है फाइटोप्लांकटन। तो इसका ऑप्शन हो गया ट्वेंटी थ्री का ए। ये यूपी पीसीएस 2005 में पूछा गया है। अब ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, among the biotic component, ecosystem का जो बायोटिक कंपोनेंट होता है, एबायोटिक कंपोनेंट जो होता है, और उसमें प्रोड्यूसर कौन सा है, प्रोड्यूसर सिस्टम कौन सा है। काउ, काउ क्या प्रोड्यूसर है? नहीं। टाइगर भी नहीं है। फिर पीकॉक, पीकॉक भी नहीं है, तो कौन सा है? डी। तो बाईस चौबीस का डी। ये यूपी पीसीएस 2013 में पूछा गया है। फिर आप यहाँ पे देखिए twenty five number question, trophic level one includes, तो हम लोग अभी देखे थे कि प्रोड्यूसर जो होता है, प्रोड्यूसर को कौन कंज्यूम करता है? सेकेंडरी कंज्यूमर, सॉरी प्रोड्यूसर को प्राइमरी कंज्यूमर कंज्यूम करता है, और प्राइमरी को सेकेंडरी कंज्यूमर, इसको टर्सरी कंज्यूमर कंज्यूम करता है। तो इसको बोलते हैं ट्रॉपिक लेवल वन, इसको ट्रॉपिक लेवल टू, इसको ट्रॉपिक लेवल थ्री, इसको trophic level four. Trophic level four जो हाईएस्ट ट्रॉपिक लेवल होता है वो कौ-, कौन सा होता है? ओमनीवोर्स होता है। तो यहाँ पे हम किसका बात कर रहे हैं? ट्रॉपिक लेवल वन का बात कर रहे हैं। तो ट्रॉपिक लेवल वन में कौन सा आ जाएगा? प्रोड्यूसर। तो यहाँ पे देखिए हर्बीवोर्स एनिमल नहीं, हर्बीवोर्स एनिमल किस में आएगा? प्राइमरी कंज्यूमर में आएगा। कार्निवोर्स एनिमल ये सेकेंडरी में आ सकता है या टर्सरी में आ सकता है, तो ये भी नहीं होगा। ओमनीवोर्स एनिमल ये ट्रॉपिक नंबर फोर या थर्ड में आएगा, तो ये भी नहीं हो सकता। अब तो बचा कौन सा? ग्रीन प्लांट। तो ग्रीन प्लांट किस में आएगा? प्रोड्यूसर में आता है, इसलिए ट्रॉपिक लेवल वन में आएगा। तो पच्चीस का कौन सा हो गया? डी।
ये आप देखिए मध्य प्रदेश पीसीएस में पूछा गया है 2016 में। फिर 26 नंबर क्वेश्चन देखिए, what is true about ecosystem. Ecosystem के बारे में क्या सही है उसके बारे में आपको बताना है। तो primary consumer are least dependent upon producer. यहाँ पे ये बोल रहा है कि प्राइमरी कंज्यूमर जो होता है कम डिपेंडेंट होता है किस पे, प्रोड्यूसर पे। तो ये गलत है। क्यों? क्योंकि मेनली प्राइमरी कंज्यूमर किस पे डिपेंडेंट होता है, वो प्रोड्यूसर पे ही डिपेंडेंट होता है। तो ये तो गलत है सीधा सीधे। Primary consumer are out numbers producer, ये भी गलत है। जनरली जो होता है क्या होता है, प्रोड्यूसर ज़्यादा होता है as compare to primary consumer, तो ये गलत हो गया। Producer are more than the primary consumer, yes ये करेक्ट हो सकता है। Secondary consumer are the largest and most powerful, ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि जैसे जैसे ट्रॉफिक लेवल बढ़ेगा नंबर क्या होगा उसका घटते चला जाएगा, ये गलत हो गया। तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट हो गया, तो 26 का सी। हमेशा जनरली जो होता है प्रोड्यूसर जो होता है क्या होता है, प्राइमरी कंज्यूमर से ज़्यादा होता है। तो ये U P P C S two thousand nineteen में पूछा गया। तो आप देख सकते हैं कितना सिंपल क्वेश्चन था। 27 नंबर क्वेश्चन अब देखें, which one of the following pair correctly match, यानी पेयर को कौन सा सही है। माउंटेन बोल रहा है कि मोर स्टेबल इकोसिस्टम है, यस ये गलत है, सॉरी इनकरेक्ट है। क्यों? क्योंकि माउंटेन मोर स्टेबल इकोसिस्टम जो होता है वो होता है ओशियन, ना कि माउंटेन, तो ये गलत हो गया। फिर एबायोटिक कंपोनेंट बोल रहा है बैक्टीरिया, बैक्टीरिया एक बायोटिक कंपोनेंट है ना कि एबायोटिक कंपोनेंट है। फिर ग्रीन प्लांट ये एक इकोसिस्टम है, यस ग्रीन प्लांट एक इकोसिस्टम है, तो ये करेक्ट है। और बाकी एक डी में दे रहा है रेनफॉल ग्लोबल वार्मिंग, ये एसोसिएटेड है, ये गलत है। तो यहाँ पे सही कौन सा हो गया, ग्रीन प्लांट इकोसिस्टम से एसोसिएटेड है। तो ये U P P C S two thousand fifteen में पूछा गया और इसका आंसर क्या हो गया 27 का सी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना। फिर अब क्या है, the 28 number question, the correct order in the food chain, correct order पूछ रहा है फूड चेन में of the various component of terrestrial ecosystem. तो यहाँ पे देखिए ग्रास है, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि कौन किसको, ऑप्शन में देख लीजिए चार ही चीज़ है, ग्रास है, ग्रास हॉपर है, फ्रॉग है, स्नोक स्नेक है। तो ग्रास को कौन कंज्यूम करेगा, ग्रास हॉपर, और ग्रास हॉपर को कौन कंज्यूम करेगा, फ्रॉग, और फ्रॉग को कौन कंज्यूम करेगा, स्नेक। तो यहाँ पे देख लीजिए, मिला मैच कर लीजिए कौन सा ऑप्शन सही है, grass, grasshopper, frog, snake, तो पहला ही सही है। तो 28 का क्या हो गया, ए करेक्ट है। तो U P P C S two thousand ten में ये पूछा गया क्वेश्चन। फिर 29 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, which one of the following constitute a food chain, कौन सा फूड चेन को कंस्टिट्यूट कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए ग्रास है, वीट है, मैंगो है। तो इसमें क्या है, केवल प्रोड्यूसर के बारे में दिया हुआ है, तो ये तो होगा ही नहीं फूड चेन। फूड चेन में क्या होना चाहिए, प्रोड्यूसर होना चाहिए, कंज्यूमर होना चाहिए, दोनों होना चाहिए। तो फिर दूसरा देखिए option, grass, goat and human, हो सकता है सही, ग्रास, फिश, गोट, क्या फिश कभी कंज्यूम करेगी क्या गोट को, अच्छा ग्रास को नहीं, अगर कंज्यूम भी करती है तो क्या फिश को गोट कंज्यूम करेगी, नहीं, तो ये नहीं होगा। फिर ग्रास, फिश एंड गोट, ये भी नहीं होगा। फिर क्या हो गया, नन, ये तो गलत ही है, यानी क्या हो गया 29 का बी। ये आपका छत्तीसगढ़ पीसीएस 2016 में पूछा गया।
फिर पूछ रहा है biomass pyramid is reversed in which type of ecosystem. तो हम लोग पढ़े थे बायोमास पिरामिड के बारे में, तो एक ही जगह हम लोग पढ़े थे कि एक एक्सेप्शन होता है पॉन्ड इकोसिस्टम में। पॉन्ड इकोसिस्टम में क्या होगा कि यहाँ पे फाइटोप्लांकटन होगा, फाइटोप्लांकटन का वेट जो होगा क्या होगा, कम होगा, और उससे ज़्यादा वेट किसका होगा, जू प्लांकटन का। जू प्लांकटन से ज़्यादा वेट किसका होगा, स्मॉल फिशेस का। स्मॉल फिशेस से ज़्यादा वेट किसका होगा, बायोमास यानी किसका होगा, लार्ज फिशेस का। तो इस तरह से क्या हो रहा है, इन्वर्टेड पिरामिड बन रहा है बायोमास का। तो कौन सा इसमें करेक्ट होगा, पॉन्ड इकोसिस्टम। तो ये याद रखना कि बायोमास पिरामिड हमेशा इन्वर्टेड होता है किसमें, तो पॉन्ड इकोसिस्टम में। थर्टी का बी, थर्टी का बी, ये U P P S two thousand ten में पूछा गया ये क्वेश्चन। अब देखिए thirty one question number, which one of the following organism is likely to show higher concentration of DDT. Means किसका बात कर रहा है ये, बायोमैग्निफिकेशन का। बायोमैग्निफिकेशन, बायोमैग्निफिकेशन यानी कौन सा इसमें जो है ऑर्गेनिज्म जो है बायोमैग्निफिकेशन को शो करेगा। Once it had been introduced into the ecosystem, एक बार अगर इकोसिस्टम में डीडीटी इंट्रोड्यूस हो गया तो कौन सा ऑर्गेनिज्म में जो है इसका कंसंट्रेशन हायर होगा, वही ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो हम लोग पढ़े थे कि बायो एक्युमुलेशन मतलब क्या हुआ कि इकोसिस्टम में जो इंट्रोड्यूस होता है, जब भी कोई यानी पॉल्यूटेंट जब इकोसिस्टम में इंट्रोड्यूस होता है, जिसमें इंट्रोड्यूस होता है उसी को बोलते हैं बायो एक्युमुलेशन। और जब वही मैग्नीफाई हो जाता है फूड चेन के थ्रू तो वो उससे क्या बोलते हैं, बायो मैग्नीफिकेशन। तो क्या होगा यहाँ पे आप देखिए कि प्रोड्यूसर होगा, प्रोड्यूसर को कंज्यूम करेगा प्राइमरी कंज्यूमर, प्राइमरी कंज्यूमर को कंज्यूम करेगा सेकेंडरी कंज्यूमर, उसका टर्शियरी कंज्यूमर, इस तरह से जाते जाएगा। तो प्रोड्यूसर में क्या होगा, इंट्रोड्यूस होगा पोल्यूटेंट, यानी डीडीटी यहाँ पे एग्जांपल लेके चलते हैं कि डीडीटी इंट्रोड्यूस होगा तो इसे क्या बोलेंगे, बायो एक्यूमुलेशन, बायो एक्यूमुलेशन। तो फूड चेन में सबसे हायर कंसंट्रेशन कहाँ पे होगा, यानी बायोमैग्निफिकेशन कहाँ पे होगा, तो यहाँ पे अगर तीन चार लेवल का ट्रॉपिक, फोर ट्रॉपिक लेवल है तो टर्सरी कंज्यूमर के पास इसका क्या होगा, कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा होगा, यानी ट्रॉपिक लेवल फोर्थ जो होगा, फोर्थ ट्रॉपिक लेवल में कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा। अगर थ्री ट्रॉपिक लेवल ही है तो जो सेकेंडरी कंज्यूमर होगा यानी थर्ड ट्रॉपिक लेवल जो होगा वहीं पे इसका कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा होगा, यानी जो टॉप ट्रॉपिक लेवल होता है वहाँ पे कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा होता है पोल्यूटेंट का, क्योंकि वो मैग्नीफाई हो जाता है। तो यहाँ पे होगा बायोमैग्निफिकेशन, बायोमैग्निफिकेशन। यहाँ पे अगर आप देखें तो ग्रास हॉपर है, टोंड है, स्नेक है, केटल है। तो यहाँ पे देखिए सबसे टॉप कंज्यूमर यहाँ पे कौन सा है, टॉप कंज्यूमर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सबसे टॉप कंज्यूमर आएगा, ग्रास हॉपर तो होगा नहीं क्योंकि ये प्राइमरी कंज्यूमर में आएगा, केटल भी प्राइमरी कंज्यूमर में आएगा, टोन टोन भी प्राइमरी कंज्यूमर में आएगा, तो बचा क्या, स्नेक। तो स्नेक आएगा आपका सेकेंडरी कंज्यूमर में, तो सेकेंडरी कंज्यूमर में आएगा नहीं, यहाँ पे क्या होगा आपका थ्री ट्रॉपिक लेवल में इसका सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन होगा किसका, डीडीटी का। तो बायोमैग्निफिकेशन किस में आकर होगा, तो स्नेक में। तो इस तरह से भी ये क्वेश्चन को पूछा जा सकता है कि किस ऑर्गेनिज्म में, which one of the following organism is likely to show Biomagnification once it has been introduced into the ecosystem. यानी एक बार अगर इंट्रोड्यूस हो गया कोई भी पॉल्यूटेंट तो बायोमैग्निफिकेशन किस ऑर्गेनिज्म में शो करेगा, कौन सा ऑर्गेनिज्म जो है इसमें से, ये भी डायरेक्ट पूछ सकता है कि कौन सा ऑर्गेनिज्म डायरेक्ट बायोमैग्निफिकेशन को शो करेगा, तो कौन सा करेगा इसमें से गिवन ऑप्शन में से स्नेक करेगा, जो टॉप कंज्यूमर होगा, इन टॉप ट्रॉपिक लेवल में आएगा। तो ये सी हो गया थर्टी वन का सी। ये आप देख सकते हैं यूपीएससी ने पूछा है क्वेश्चन ये टू नाइनटीन नाइन्टी सेवन में, तो आप देख सकते हैं यूपीएससी थोड़ा कंसेप्चुअल पूछता है क्वेश्चन, ये डायरेक्ट नहीं पूछ करके कंसेप्चुअल थोड़ा पूछता है कि ये डायरेक्ट आपको बायोमैग्निफिकेशन के बारे में नहीं पूछा, ये कंसेप्ट से आपको पूछा, कंसेप्ट रिलेट करके पूछा कि आप कितना उसको समझ रहे हैं बायोमैग्निफिकेशन को। तो होप यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब चलिए थर्टी टू नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। The amount of energy during the transfer from one trophic level to another in an ecosystem क्या होगा, डिक्रीज होगा, क्योंकि टेन परसेंट लॉ हम लोग पढ़े हैं, रेमंड रेमंड लिंडेमैन ने जो दिया था लिंडेमैन लॉ, कि जब भी एनर्जी एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल में जाता है क्या होगा, एनर्जी हमेशा डिक्रीज होगा। तो बी थर्टी टू का बी, ये आपका U P P C S two thousand seventeen में भी पूछा गया है और टू थाउजेंड नाइनटीन में भी पूछा गया है, यानी सेम क्वेश्चन को रिपीट किया है दो बार। Which one of the following tree is not ecosystem friendly, ये कौन सा ट्री जो है इकोसिस्टम फ्रेंडली नहीं है, यानी इकोसिस्टम के लिए हार्मफुल है, considered as an environmental hazard, जिसको इन्वायरमेंटल हजार्ड भी बोला जाता है, एनिमी ऑफ इन्वायरमेंट भी बोला जाता है, तो वो है यूकेलिप्टस, क्योंकि ये जो होता है बहुत ज़्यादा वाटर कंज्यूम करता है जो कि हार्मफुल होता है, यानी अब पूरा ही वाटर यही कंज्यूम कर जाएगा तो बाकी और जो स्पीसीज हो गया उसके लिए क्या अवेलेबल होगा, तो इसलिए इसे माना जाता है कि एनिमी ऑफ इन्वायरमेंट माना जाता है इसे यूकेलिप्टस का। तो थर्टी थ्री का बी हो गया। फिर फिर है the example of lentic habitat in the fresh water community. तो हम लोग पढ़ेंगे टाइप ऑफ इकोसिस्टम में, अभी हम लोग नहीं पढ़े हैं तो उसमें पढ़ेंगे हम लोग एक मरीन इकोसिस्टम में कि उसका टाइप होता है दो तरीके का, एक होता है aquatic sorry lotic ecosystem, lotic habitat, एक होता है लेंटिक हैबिटेट। लोटिक मीन जिसमें वाटर, जो वाटर बॉडी क्या होता है यानी मूव कर रहा होता है उसको बोलेंगे लोटिक, और वहीं पे लेंटिक उसको बोलेंगे जिसमें वाटर जो है स्टैटिक हो, तो उसी को बोलेंगे लेंटिक हैबिटेट। हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, तो यहाँ पे सिंपल जान लीजिए लेंटिक मीन्स जो जहाँ पे वाटर क्या कर रहा हो, स्टैटिक हो, मूव नहीं कर रहा हो। तो पॉन्ड और स्वैम्प ये क्या होगा, यहाँ पे वाटर स्टैटिक होता है। बाकी और देख लेते हैं, वाटरफॉल और रिवर, रिवर में भी वाटर मूव करता है, वाटरफॉल में भी वाटर मूव करता है, तो ये नहीं होगा। पॉन्ड्स एंड रिवर, पॉन्ड्स में तो स्टैटिक होता है लेकिन रिवर में मूव करता है, तो ये भी नहीं होगा। ऑल तो हो ही नहीं सकता है, तो पॉन्ड्स एंड स्वैम्प पे आंसर हो गया था थर्टी फोर का ए हो गया। तो ये एम पी पी सी एस में पूछा गया, मध्य प्रदेश पी सी एस में पूछा गया टू थाउजेंड फोर्टीन में ये क्वेश्चन।
फिर थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि ट्रांजिशनल जोन जो होता है दो डिस्टिंक्ट कम्युनिटी के बीच में, दो डिस्टिंक्ट कम्युनिटी के बीच में जो ट्रांजिशनल जोन होता है उसे क्या बोलते हैं, या इकोसिस्टम के जो बीच का जो दो दो इकोसिस्टम के बीच का जो ट्रांजिशनल जोन होता है उसे क्या बोलते हैं, इकोटोन बोलते हैं। हम लोग ये ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो डी हो गया थर्टी फाइव का डी। यूपीपीसीएस टू थाउजेंड ट्वेल्व में इसे पूछा गया। फिर थर्टी सिक्स का which of the following is the most stable ecosystem, तभी हम लोग ऊपर में पढ़े थे कि सबसे जो स्टेबल इकोसिस्टम होता है, मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम होता है वो होता है ओशियन, यानी थर्टी सिक्स का सी हो गया। ये यूपीपीसीएस टू थाउजेंड थर्टीन में भी पूछा गया और टू थाउजेंड एटीन में भी पूछा गया है, यानी सेम क्वेश्चन रिपीट किया है दो। अब आपको ये पूछना चाहिए कि ओशियन क्यों होता है सबसे ज़्यादा स्टेबल इकोसिस्टम, तो ओशियन जो होता है आपका, ओशियन में सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी होता है, क्योंकि यहाँ पे कोरल रीफ होता है। कोरल रीफ जो होता है उसका बायोडाइवर्सिटी सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा एनिमल फाइला यहाँ पे पाया जाता है। अगर थर्टी सिक्स टोटल अभी तक थर्टी सिक्स एनिमल फाइला रिकॉग्नाइज किया गया है, जिसमें से थर्टी फोर के आसपास इसी में पाया जाता है, कोरल रीफ में ही पाया जाता है। तो सबसे हाई बायोडाइवर्सिटी इसमें होता है, इसलिए सबसे ज़्यादा स्टेबिलिटी इसका होता है। सेम क्वेश्चन है ये thirty seven number most stable ecosystem, ये फिर से यही हो गया ओशियन, तो थर्टी सेवन का डी हो गया। ये राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में पूछा गया टू थाउजेंड एट में। यही क्वेश्चन देखिए यूपीपीसीएस में रिपीट किया टू थाउजेंड थर्टीन और टू थाउजेंड एटीन में, यानी ऐसा भी नहीं है कि दूसरे पीसीएस में पूछ दिया है स्टेट पीसीएस में तो वो क्वेश्चन नहीं पिकअप कर सकता है दूसरा स्टेट पीसीएस, तो क्वेश्चन रिपीट होता है कि ये स्टेट पीसीएस में अगर कुछ क्वेश्चन आया तो दूसरे स्टेट पीसीएस में यही क्वेश्चन पूछ देगा, तो इस तरह से रिपीट होता रहता है क्वेश्चन। अब थर्टी एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि consider the following statement, most of the world's coral reef are in the tropical water. तो ये पहले हम लोग इसके इस क्वेश्चन को पढ़ने से पहले हम लोग पूरा कोरल रीफ के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, और बाकी हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे जब ट्रॉपिक टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, मरीन इकोसिस्टम, तो वहाँ पे हम लोग पूरा डिटेल में पढ़ेंगे कोरल रीफ के बारे में। लेकिन थोड़ा सा हम लोग ओवरव्यू जानना चाहते हैं यहाँ पे कि ओवरव्यू देख लेते हैं, उसके बाद में इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। तो आइए सबसे पहले हम लोग कोरल के बारे में जानते हैं थोड़ा। तो कोरल आप देखिए कि कोरल जो होता है एक इन्वर्टिब्रेट एनिमल होता है। इन्वर्टिब्रेट मीन्स जिसमें वर्टिब्रल कोरल नहीं होता है, यानी जिसमें स्पाइन नहीं होगा। तो कोरल जो होता है वो एक रीफ जो होता है, जो भी हार्ड कोरल होता है वो एक रीफ स्ट्रक्चर फॉर्म करता है, यानी वो क्या करता है, एक स्केल्टन सिक्रीट करता है, यानी कैल्शियम कार्बोनेट को सिक्रीट करता है, जो कि एक स्केल्टन फॉर्म करता है, जाइंट स्ट्रक्चर होता है, जो कि उससे वो क्या करता है, एक रीफ का फॉर्मेशन करता है। जैसे कि एग्जांपल के लिए आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट बैरियर रीफ, आप गूगल करके उसका इमेज देख सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट बैरियर रीफ हो गया। फिर ज़्यादातर जो वर्ल्ड का कोरल जो होता है, कोरल रीफ जो होता है, वो लोकेटेड होता है मोस्टली ट्रॉपिकल एरिया में मेनली पाया जाता है, इक्वेटर के पास। हाँ, लगभग वन थर्ड जो होता है वर्ल्ड का कोरल रीफ लोकेटेड है, अगर देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और फिलीपींस, यही तीन कंट्री में लोकेटेड है। कि वर्ल्ड का मोस्टली जो है one third of the coral reef जो है लोकेटेड है ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और फिलीपींस। तो ये आपको याद रखना है। कोरल रीफ जो होता है one of the most diverse ecosystem माना जाता है प्लानट का, सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी होता है यहाँ पे।
These tropical marine community, यहाँ पे इसीलिए डाइवर्सिटी होता है क्योंकि अगर यहाँ पे आप देखेंगे कि जो ट्रॉपिकल मरीन कम्युनिटी यहाँ पे होता है, पाया जाता है, ऑर्गेनिज्म पाया जाता है, यानी ये कोरल रीफ जो हो गया ये आपका लगभग वन परसेंट से भी कम एरिया को ऑक्यूपाई करता है, ओशियन फ्लोर के कम वन परसेंट से भी कम एरिया को ऑक्यूपाई करता है। लेकिन यहाँ पे जो स्पेसीज पाया जाता है लगभग twenty five percent of all non marine fish species यहाँ पे पाया जाता है। जितने भी नॉन फिश स्पीसीज है उसमें से लगभग ट्वेंटी फाइव परसेंट उससे भी ज़्यादा यहाँ पे पाया जाता है, सिंपल वन परसेंट से भी कम एरिया में पाया जाता है ओशन का। अगर आप देखेंगे कि जो एनिमल फाइला है, जैसे कि जो बायोलॉजिकल टेक्सोनॉमी आप पढ़ेंगे बायोलॉजी में, जो एनिमल को डिफरेंट डिफरेंट क्लासीफाई किया गया है, यानी टेक, उसको टेक्सोनॉमी हायरार्की में डिवाइड किया गया कि डोमेन होता है पहले, डोमेन के बाद किंगडम हो गया, किंगडम के बाद में फाइलम यानी फाइला हो गया, उसके नीचे फिर क्लास में हो गया, फिर क्लास से फिर ऑर्डर में, फिर ऑर्डर से फिर फैमिली में, उसके जीनस में हो गया, फिर स्पेसी में। तो उसी तरह से अगर जो फाइला है तो अभी टोटल देखिएगा तो लगभग थर्टी सिक्स एनिमल फाइला को रिकॉग्नाइज किया गया है साइंटिस्ट के द्वारा, जिसमें से थर्टी सिक्स एनिमल फाइला में से लगभग थर्टी टू जो एनिमल फाइला है वो यहाँ पे पाया जाता है, कोरल रीफ में पाया जाता है। तो इसीलिए इसका बायोडाइवर्सिटी बहुत ही हाई होता है। और अगर आप ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की बात करेंगे तो केवल वहाँ पे नाइन फाइला ही पाया जाता है, लेकिन यहाँ पे जो है थर्टी टू फाइला पाया जाता है out of thirty six recognise animal phyla में। तो इतना देख सकते हैं इसका बायोडाइवर्सिटी है। तो ये हम लोग थोड़ा सा बेसिक जान गए कि कोरल क्या होता है, बाकी हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे जब हम लोग टाइप ऑफ इकोसिस्टम के बारे में पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो आइए अब हम लोग क्वेश्चन के बारे में देखते हैं। तो थर्टी एट नंबर क्वेश्चन अब देखिए कि क्या बोल रहा है कि most of the world's coral reef are in the tropical water. Yes, अभी हम लोग पढ़े थे कि ज़्यादातर जो कोरल रीफ होता है वर्ल्ड का वो कहाँ पाया जाता है, ये ट्रॉपिकल वाटर में पाया जाता है। तो first is correct. Second, more than one thirds of the world's coral reef are located in the territory of Australia, Indonesia and Philippines. ये भी करेक्ट है कि अभी हम लोग देखे कि वन थर्ड से ज़्यादा कोरल रीफ जो होता है ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, फिलीपींस में पाया जाता है, तो ये भी ऑप्शन करेक्ट है। Coral reefs host far more number of animal phyla than those of hosted by tropical rain forest. तो अभी हम लोग देखें ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में केवल नाइन फाइला ही पाया जाता है, एनिमल फाइला पाया जाता है, जबकि कोरल रीफ में लगभग थर्टी सिक्स में से out of thirty six thirty two animal phyla पाया जाता है। तो ये भी करेक्ट है। तो तीनों का तीनों ऑप्शन करेक्ट हो गया, यानी डी ऑप्शन करेक्ट हो गया, थर्टी एट का डी। तो ये आप देख सकते हैं कि थर्टी एट का डी हो गया और ये यूपीएससी टू थाउजेंड एटीन में पूछा गया है। तो ये ये क्वेश्चन पूछा गया था यूपीएससी में, यानी IAS के प्रीलिम्स में पूछा गया था ये क्वेश्चन। अब थर्टी नाइन क्वेश्चन नंबर देखते हैं, which one of the following is the largest ecosystem of the earth. Largest ecosystem earth का कौन सा है? तो हम लोग पढ़े थे, आपको याद होगा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़े थे, लेवल्स ऑफ बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़े थे। तो उसमें हम लोग पढ़े थे कि ऑर्गेनेल्स से ऑर्गन बना, सॉरी सेल्स बना, सेल से फिर टिश्यू बना, टिश्यू से ऑर्गन बना, ऑर्गन से फिर ऑर्गन सिस्टम बनेगा, ऑर्गन सिस्टम से इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म बनेगा। इंडिविजुअल के बारे में पढ़े थे। इकोसिस्टम में इसी के बारे में पढ़ते हैं, यहीं से स्टार्ट करते हैं हम लोग इकोलॉजी में कि इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म के बारे में हो गया, इंडिविजुअल से क्या बनेगा, पॉपुलेशन बनेगा, पॉपुलेशन से फिर क्या बनेगा? कम्युनिटी, कम्युनिटी, कम्युनिटी से फिर क्या बनेगा? इकोसिस्टम, इकोसिस्टम से फिर क्या बनेगा? बायोम। और जहाँ पे बहुत सारे बायोम हो गए वहाँ पे क्या होगा? बायोस्फीयर। तो यहाँ पे आप देख करके बताइए सबसे लार्जेस्ट इकोसिस्टम कौन सा होगा? तो बायोस्फीयर होगा, ऑब्वियस है बायोस्फीयर होगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे इकोसिस्टम है, क्योंकि बहुत सारे इकोसिस्टम मिलकर बायोम बना है, बहुत सारे बायोम मिलकर के बायो, बायोस्फीयर बन रहा है, तो ऑब्वियस है सबसे बड़ा कौन सा होगा? बायोस्फीयर होगा। तो यहाँ पे आप ऑप्शन में देख लीजिए कि हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर, बायोम और बायोस्फीयर, तो सबसे बड़ा कौन सा हो गया? बायोस्फीयर। बायोस्फीयर क्यों हो गया? क्योंकि यहाँ पे एटमोस्फेयर भी है, हाइड्रोस्फीयर भी है, लिथोस्फीयर भी, तीनों यहाँ पे प्रेजेंट है, तो बायोस्फीयर हो गया। तो थर्टी नाइन का डी हो गया। तो ये U P P C S two thousand seventeen में ये क्वेश्चन पूछा गया। अब हम लोग फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि the cycling of elements in an ecosystem is called. Ecosystem में जो साइक्लिंग होता है एलिमेंट का उसे क्या बोलते हैं? बायोजियोकेमिकल साइकिल। तो ये हो गया, बी ऑप्शन हो गया, तो फोर्टी का बी। तो सिंपल सिंपल क्वेश्चन आ रहा है, देख सकते हैं ये टू थाउजेंड ट्वेल्व में भी पूछा गया, टू थाउजेंड ट्वेंटी में भी यही क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन पूछा गया टू थाउजेंड ट्वेंटी में। तो क्वेश्चन रिपीट भी होता है, ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन रिपीट नहीं होता। Which one of the following is not related to the ecological balance? Ecological balance से कौन सा रिलेटेड नहीं है? तो water management, yes, water management किससे रिलेटेड है? इको, इकोलॉजिकल बैलेंस से रिलेटेड है। एफोरेस्टेशन यानी पेड़ पौधे आप लगाइएगा तो क्या होगा, वो भी इकोसिस्टम से रिलेटेड है। फिर wild life, wild life protection, ये सब क्या है कि इकोलॉजिकल बैलेंस से ही रिलेटेड है। लेकिन इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट, इंडस्ट्री से क्या लेना देना है इकोलॉजी को? तो इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट रिलेटेड नहीं है इकोलॉजिकल बैलेंस से। तो फोर्टी वन का सी, ये U P P C two thousand five में पूछा गया। तो अब फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि ecology is the permanent economy is the slogan of which movement. कौन सा मूवमेंट का इकोलॉजी बोला गया था कि वहाँ पे स्लोगन दिया गया था कि इकोलॉजी जो है परमानेंट इकोनॉमी है, तो कौन सा मूवमेंट इसमें से है? तो आइए सब मूवमेंट के बारे में थोड़ा सा थोड़ा हम लोग जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं चिपको मूवमेंट के बारे में। तो चिपको चिपको मूवमेंट का जो स्लोगन था वो था ecology is the permanent economy. ये क्या हुआ था, एक गौरा देवी ने स्टार्ट किया था, जो एक ट्राइबल वुमन थी, 26 मार्च 1974 में। उन्होंने क्या किया था कि जो भी विलेज की वुमन थी उनको क्या किया था, उनको ऑर्गेनाइज किया था, और जो पेड़, पेड़ था, पेड़ के अराउंड वो लोग सारे चिपक गए, और जो काटने वाले थे पेड़ को, जो लॉगर्स थे जो काटने पेड़ को काटते थे, उसको चिपक करके पेड़ को यानी कंजर्व कर रहे थे, यानी पेड़ को बचा रहे थे। तो ये था चिपको मूवमेंट के बारे में, इसलिए इसका नाम दिया गया चिपको मूवमेंट। ये एक फॉरेस्ट कंजर्वेशन मूवमेंट था जो कि 26 मार्च 1974 में स्टार्ट किया गया था गौरा देवी के द्वारा गढ़वाल हिमालय में। इनका मेन मोटो था कि जो लॉगर्स है, जो कि पेड़ को काटता है, उससे प्रोटेक्ट करना, लॉगर्स से प्रोटेक्ट करना ट्री को।
फिर उसी तरह से एक था नर्मदा बचाओ आंदोलन। नर्मदा बचाओ आंदोलन जो है एक डैम कंस्ट्रक्शन हो रहा था, मल्टी मॉडल डैम कंस्ट्रक्शन हो रहा था नर्मदा रिवर पे, तो उसी के अगेंस्ट में था, against multi modal dam construction on Narmada river, इसके अगेंस्ट था नर्मदा बचाओ आंदोलन। फिर उसी तरह से एक मूवमेंट स्टार्ट हुआ था अप्पिको मूवमेंट, जो कि कर्नाटका में मेनली स्टार्ट हुआ था, जो कि मेनली था इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन से रिलेटेड। तो अब हम लोग क्वेश्चन के बारे में देख, तो अब पढ़िए सब forty second number question, ecology is the permanent economy is the slogan of which movement. अभी हम लोग पढ़े थे चिपको मूवमेंट का है, तो थर्टी फोर्टी टू का सी ऑप्शन हो गया। और बाकी का अप्पिको मूवमेंट देखा जाए कि कर्नाटका में स्टार्ट हो गया था, जिसका मेन एम था इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए। नर्मदा बचाओ आंदोलन जो कि मल्टी मॉडल डैम जो कंस्ट्रक्शन हो रहा था नर्मदा रिवर पे, उसके अगेंस्ट था। तो इस तरह से हो गया। फिर अब forty three number question, Chipko movement is related to, same question है कि ये किससे रिलेटेड था, तो प्लांट कंजर्वेशन से रिलेटेड था। फोर्टी थ्री का ए, प्लांट को कंजर्वेशन के लिए था। तो ये U P P C S two thousand fifteen में पूछा गया, और उससे पहले ये जो चिपको मूवमेंट वाला क्वेश्चन था वो टू थाउजेंड सेवन में पूछा गया था। अब फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन एक बार देखिए, the term ecosystem was first used by A G Tansley. Yes correct है, हम लोग पढ़े भी हैं कि ए जी टेंसले ने सबसे पहले नंबर कॉइन किया था इस टर्म को, इकोसिस्टम के बारे में। तो यस ये करेक्ट है, तो यानी वन करेक्ट हो गया। तो यहाँ पे ऑप्शन से एलिमिनेट कर सकते हैं, तो डी तो नहीं होगा, सी भी नहीं होगा, तो बच्चा दो ही ऑप्शन, ए और ए और B. Those organism which produce their food themselves are termed as autotrophs. Yes, autotrophs उसको बोलते हैं जो अपना फूड खुद से प्रिपेयर करता है, तो वैसे ऑर्गेनिज्म को हम लोग ऑटोट्रॉप्स बोलते हैं। तो यस टू भी करेक्ट है, तो वन एंड टू। और फिर consumers consume their food through process of photosynthesis, नहीं, ये तो प्रोड्यूसर करता है कि वो अपना फोटोसिंथेसिस प्रिपेयर करता है फोटोसिंथेसिस के हेल्प से, तो उसको ऑटोट्रॉप्स बोलते हैं, ना कि कंज्यूमर। तो ये तो गलत हो गया। Decomposer converts inorganic matter into organic matter, नहीं, ये भी गलत है, उल्टा लिख दिया यहाँ पे कि डिकम्पोजर क्या करता है, ऑर्गेनिक मैटर को इनऑर्गेनिक मैटर में कंज्यूम कन्वर्ट करता है, ये गलत हो गया। तो ए ऑप्शन करेक्ट हो गया, तो फोर्टी फोर का ए। ये U P P C S two thousand two में पूछा गया है। फिर फोर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन आप देखें, which of the following is the correct sequence of ecosystem in order of decreasing productivity. Decreasing productivity यानी सबसे कम प्रोडक्टिविटी, तो सबसे कम प्रोडक्टिविटी जो होता है वो होता है ओशियन का। तो यहाँ पे देखिए ओशियन सबसे लास्ट में कहाँ पे है, तो सी ऑप्शन में आपको दिख रहा होगा। तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिविटी होगा मैंग्रोव्स का, उसके बाद ग्रासलैंड का, उसके बाद में लेक्स का, सबसे कम होगा ओशियन का। ये हम लोग ऑलरेडी पढ़ भी चुके हैं, तो सी हो गया फोर्टी फाइव का सी। तो ये U P S C two thousand thirteen में पूछा है, यानी IAS का एग्जाम में, IAS के प्रीलिम्स में पूछा है टू थाउजेंड थर्टीन में।
अब फिर 46 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, फूड चेन के बारे में question. Concerning food chain in ecosystem consider the following statement. और a food chain illustrate the order in which a chain of organism feed upon each other. Yes correct है कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे को किस तरीके से उसको फूड फीड करेगा, तो उसी चेन को बोलते हैं फूड चेन। तो यस ये करेक्ट है। Food chain are found within the population of species, तो ये रेयरली ही पाया जाता है कि सेम स्पीसीज सेम स्पीसीज को कंज्यूम करेगा। फूड चेन में ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं है कि एक गॉट जो है दूसरे गॉट को कंज्यूम कर जाएगी, एक लाइन दूसरे लाइन को कंज्यूम कर जाएगा, तो ये गलत है। सेकंड गलत है, तो सेकंड से आप देख लीजिए, सेकंड जिसमें जिसमें वो गलत हो गया, तो बी गलत हो गया, सी गलत हो गया। A food chain illustrate the number of organism which is eaten by others, इसे बोलते हैं फूड वेब, ना कि फूड चेन, फूड वेब बोलते हैं, तो ये भी गलत हो गया, तो बचा एक ही ऑप्शन ए, तो 46 का ए हो गया। ये आपका यूपीएससी में पूछा गया, यूपीएससी 2013 में पूछा गया, नहीं IAS के प्रीलिम्स में पूछा गया। फिर 47 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, which of the following statement is correct. Correct पूछ रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। The energy flow in the biospheric ecosystem is unidirectional. Yes, energy हमेशा यूनिडायरेक्शनल में फ्लो करती है, यानी ऐसा नहीं है कि कभी भी कि यहाँ पे ग्रास है, ग्रास को एक गोट कंज्यूम कर रही है और गोट को एक लायन कंज्यूम कर रहा है, तो ऐसा नहीं होगा कि गोट जो है लायन को कंज्यूम कर लेगा और ग्रास जो है गोट को कंज्यूम कर लेगा, ये कभी भी ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो एनर्जी हमेशा यूनिडायरेक्शनली फ्लो करती है, तो ये सैंतालीस के ये करेक्ट है। और बाकी का भी ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं। The energy flow in the biospheric is cyclic cyclical गलत है। Relative loss of energy in natural ecosystem decreases with increasing trophic level, बोल रहा है कि लॉस जो होता है एनर्जी का वो डिक्रीज होता है जैसे जैसे ट्रॉफिक लेवल इंक्रीज होता है, ये भी गलत है। फिर species at progressively higher trophic level appears to be less efficient in using available energy, ये भी गलत है। यानी आपका क्या हो गया 47 का ए। तो ये आपका UPPCS 2015 में पूछा गया है क्वेश्चन। फिर है who of the following use the term deep ecology. Deep ecology term किसने यूज किया था? तो डीप इकोलॉजी टर्म यूज किया था अर्नी नीस ने, अर्नी नीस ने, जो कि UPPCS 2014 में पूछा गया। तो ये आपको याद रखना है कि 48 का डी, यानी डीप इकोलॉजी वर्ड यूज किया गया था अर्नी नीस, क्योंकि ये फिर से हो सकता है पूछ सकता है। फिर 49 question, the concept of ecological niche was enunciated by, यानी इकोलॉजिकल नीस जो है उसका कंसेप्ट किन्होंने स्टार्ट किया था? तो ये जोसेफ, जोसेफ ग्रिनेल ने दिया था ये कंसेप्ट को, ग्रिनेल। तो ये आपको याद रखना है कि इकोलॉजिकल नीस का कंसेप्ट जो है जोसेफ ग्रिनेल ने दिया था, ये सब आपको याद रखना है क्योंकि फिर से पूछ सकता है। तो UPPCS 2005 में पूछा गया था क्वेश्चन, तो 49 का डी हो गया, सॉरी 49 का ए हो गया ग्रिनेल ने।
फिर है fifty number question, the measurement of ecological footprint is, जो मेजरमेंट होता है इकोलॉजिकल फुटप्रिंट का उसका होता है ग्लोबल हेक्टेयर में। तो सबसे पहले हम समझते हैं इकोलॉजिकल फुटप्रिंट होता क्या है। तो अर्थ इकोसिस्टम में, अर्थ इकोसिस्टम में ह्यूमन का नीड को कितना फुलफिल किया जा रहा है, कितना ह्यूमन का नीड को फुलफिल कर सकता है कोई भी इकोसिस्टम जो है, ह्यूमन का कितना नीड को फुलफिल कर सकता है, अर्थ इकोसिस्टम जो है ह्यूमन का कितना नीड को फुलफिल कर सकता है, उसी का मेजरमेंट को बोलते हैं इकोलॉजिकल फुटप्रिंट, जिसको ग्लोबल हेक्टेयर में मेजर किया जाता है। तो फिफ्टी का ऑप्शन हो गया, फिफ्टी का आंसर हो गया ए, जो कि UPPCS 2016 में पूछा गया था ग्लोबल हेक्टेयर। द फिर फिफ्टी वन में देखिए, the minimum area of the land required to completely sustain the life of a person, यानी कितना मिनिमम एरिया का ज़रूरत है किसी भी लैंड, यानी लैंड की ज़रूरत है, of the land required to completely sustain the life of a person, किसी पर्सन का लाइफ को सस्टेन करने के लिए कितने लैंड का रिक्वायरमेंट है। तो अभी हम लोग पढ़े थे कि इकोलॉजिकल फुटप्रिंट वो होता है कि जो भी ह्यूमन का नीड होता है, चाहे वो लैंड हो गया, फूड हो गया, एनर्जी हो गया, जो भी है नीड है ह्यूमन का, वो कोई भी इकोसिस्टम कितना फुलफिल कर सकता है उसी को बोलते हैं इकोलॉजिकल फुटप्रिंट। तो वही चीज़ यहाँ पे भी वही बोल रहा है कि minimum area of land required for to completely sustain the life of a person is called ecological footprint. B fifty one का बी। ये UPPCS 2012 में पूछा गया क्वेश्चन। यही देखिए इकोलॉजिकल फुटप्रिंट के बारे में पूछा था 2012 में और 2016 में पूछ लिया उसका यूनिट, यानी किस में मेजर किया जाता है इकोलॉजिकल फुटप्रिंट। अब 52 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, the millennium ecosystem assessment describe the following major category. तो इसके बारे में हम लोग पहले जान लेते हैं, उसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे, इसका क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो एक रिपोर्ट था world development report, world development report 2010, इसका टाइटल था millennium economic assessment, millennium ecosystem assessment assessment. इसने जो है इकोसिस्टम सर्विसेज को, इकोसिस्टम जो सर्विस प्रोवाइड करती है, इकोसिस्टम जो सर्विस प्रोवाइड करती है, इसको पांच कैटेगरी में कैटेगराइज कर दिया, पांच कैटेगरी में। तो जिसमें पहला है इकोसिस्टम सर्विसेज को पांच कैटेगरी में कैटेगराइज किया, जिसमें पहला आपका है प्रोविजनिंग सर्विसेज। प्रोविजनिंग सर्विसेज, तो प्रोविजनिंग सर्विसेज मतलब कि आपको इकोसिस्टम क्या प्रोवाइड कर रहा है डायरेक्टली। जैसे आपको इकोसिस्टम क्या प्रोवाइड कर रहा है, फ्रेश एयर प्रोवाइड कर रहा है, वाटर प्रोवाइड कर रहा है, सॉइल का फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है, यानी सॉइल फॉर्मेशन हो रहा है तब तो उसी में आपका जो भी फ्रूट्स हो गया या वेजिटेबल्स आपको मिल रहा है उसी के हेल्प से मिल रहा है। फूड एंड वाटर प्रोवाइड कर रहा है, वाइल्ड लाइफ को हैबिटेट प्रोवाइड कर रहा है वहाँ पर रहने के लिए, ये सब सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहा है, यानी ये सब प्रोविजनिंग सर्विसेज है। तो यानी पांच कैटेगरी में कैटेगराइज किया। पहला कैटेगरी है प्रोविजनिंग सर्विसेज, जिसमें ये सब क्या क्या प्रोवाइड कर रहा है। दूसरा है रेगुलेटिंग सर्विसेज, रेगुलेट कर रहा है, यानी रेगुलेट करना मीन्स जैसे क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है उसको कंट्रोल कर रहा है, डिसीज जो आ रहा है डिसीज उसको कंट्रोल कर रहा है, फिर एयर जो है उसको प्यूरिफाई कर रहा है, ये सब क्या हो रहा है, रेगुलेटिंग सर्विसेज है। फिर वाटर जो है वाटर को प्यूरिफाई कर रहा है, फिर मिटिगेटिंग ड्रॉट या फ्लड्स जो आ रहा है उसको क्या कर रहा है, मिटिगेट कर रहा है। फिर थर्ड जो है सपोर्टिंग सर्विसेज, यानी सपोर्ट कर रहा है, हेल्प कर रहा है क्या चीज़ में, जैसे न्यूट्रिएंट साइक्लिंग में हेल्प कर रहा है, क्रॉप पॉलिनेशन में हेल्प कर रहा है इकोसिस्टम। फिर providing storage site for carbon, यानी कार्बन को सिंक करने के लिए storage capacity provide, storage site provide कर रहा है कार्बन को स्टोरेज करने के लिए, जैसे आपका ओशियन में स्टोरेज हो जाता है, पेड़ पौधे उसको सिंक कर लेता है, यानी ये सब क्या हो रहा है, सपोर्टिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है आपका इकोसिस्टम। यानी आप समझ सकते हैं कि नेचर को क्यों प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है, कि ये सब सर्विसेज प्रोवाइड करती है आपको, फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करती है। अगर आप कुछ देखेंगे कि लगभग अगर कुछ साइंटिस्ट ने इसका असेसमेंट किया और इसको money value, monetary value term में कन्वर्ट करके देखा तो ये लगभग बताया गया था कि thirty three trillion, trillion dollar US, US dollar के आसपास इतना का सर्विसेज फ्री ऑफ कॉस्ट हम लोग को प्रोवाइड कर रही है। इसलिए ज़रूरी है कि नेचर को प्रोटेक्ट करना। तो ये सपोर्टिंग सर्विसेज में हो गया। फिर चौथा जो है कल्चरल सर्विसेज, जैसे स्पिरिचुअल हो गया, spiritual services, educational services, recreational services, ये सब प्रोवाइड कर रहा है, इसे बोलते हैं कल्चरल सर्विसेज। फिर पांचवा जो होता है प्रिजर्विंग सर्विसेज, यानी प्रिजर्व कर रहा है, जैसे बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन करके रख रहा है, तो ये क्या होगा प्रिजर्विंग सर्विसेज। यानी इस तरह से जो इको मिलेनियम इकोसिस्टम असेसमेंट जो है उन्होंने क्या, उसने क्या किया कि उसके तहत इकोसिस्टम सर्विसेज को पांच कैटेगरी में डिवाइड कर दिया। पहला है प्रोविजनिंग सर्विसेज, दूसरा है regulating services, supporting services, cultural services और प्रिजर्विंग सर्विसेज। तो प्रिजर्व प्रोविजनिंग सर्विसेज में क्या किया गया कि आपको फ्रेश एयर प्रोवाइड कर रहा है, वाटर प्रोवाइड कर रहा है, सॉइल फॉर्मेशन करा रहा है, फिर फूड और वाटर प्रोवाइड कर रहा है, वाइल्ड लाइफ हैबिटेट प्रोवाइड कर रहा है। फिर रेगुलेटिंग सर्विसेज मतलब रेगुलेट कर रहा है चीज़ों को, जैसे कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसको रेगुलेट कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है, डिसीज़ को कंट्रोल कर रहा है, प्यूरिफिकेशन ऑफ एयर, एयर को प्यूरिफाई करके दे रहा है आपको, वाटर को प्यूरिफाई करके दे रहा है। फिर उसी तरह से जो ड्रॉट या फ्लड्स आ रहा है उसको मिटिगेट कर रहा है। फिर सपोर्टिंग सर्विसेज यानी सपोर्ट कर रहा है जो फंक्शन हो रहा है उसमें, जैसे न्यूट्रिएंट साइक्लिंग में सपोर्ट कर रहा है, क्रॉप पॉलिनेशन में सपोर्ट कर रहा है, फिर स्टोरेज कैपेसिटी प्रोवाइड कर रहा है, कार्बन को, को स्टोर करने के लिए साइट प्रोवाइड कर रहा है, जगह प्रोवाइड कर रहा है। फिर कल्चरल सर्विसेज में आ गया, स्पिरिचुअल सर्विसेज हो गया, एजुकेशनल सर्विसेज हो गया, रिक्रिएशनल सर्विसेज हो गया। फिर प्रिजर्विंग सर्विसेज में हो गया कि बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन कर रहा है। तो ये पांचों सर्विसेज में इकोसिस्टम सर्विसेज को कैटेगराइज कर दिया गया। तो ये चीज़ आपको याद रखना है कि कौन सा सर्विसेज किसके अंदर आता है।
क्योंकि इससे पे क्वेश्चन पूछा जा चुका है यूपीएससी में ऑलरेडी। तो अब हम लोग 52 नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं। The millennium ecosystem assessment describe the major category, यानी पांच कैटेगरी में जो हो गया इकोसिस्टम सर्विसेज को कैटेगराइज कर दिया था। पहला provisioning services, supporting services, regulating services, preserving services, cultural services, पांच कैटेगरी में कैटेगराइज कर दिया है। अब इसमें से पूछ रहा है कि which one of the following is supporting services, तो कौन सा इसमें से जो है, ये जो चारों ऑप्शन है इसमें से कौन सा सपोर्टिंग सर्विसेज यानी सपोर्ट कर रहा है। तो production of food and water, ये क्या चीज़ में आ गया, प्रोविजनिंग सर्विसेज में, तो ये नहीं होगा। तो अब दूसरा क्या है, control of climate and disease, ये किस सर्विसेज में आ गया आपका, रेगुलेटिंग सर्विसेज में, तो ये भी नहीं आएगा। फिर nutrient cycling and crop pollination, ये क्या हो गया, ये सपोर्टिंग सर्विसेज में आ गया। अब मेंटेनेंस ऑफ डाइवर्सिटी, ये किस में आ गया आपका, प्रिजर्विंग सर्विसेज में, तो ये भी नहीं होगा। तो बचा क्या, सी, तो 52 का सी। तो आपका ये यूपीएससी 2012 में पूछा गया है, यानी यूपीएससी में ये पूछा गया था 2012 में IAS के प्रीलिम्स एग्जाम में। फिर which one of the following is the correct sequence of food chain, food chain ये हम डायरेक्ट बता चुके हैं कि सबसे करेक्ट फूड चेन कौन सा है, तो डायटम, डायटम को क्रस्टेशियंस खाएगा, उसका हेरिंग सेरिंग सिक्स तरह का फिश है, और बाकी का आप फिगर देख सकते हैं गूगल करके। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट है, 53 का ए। ये आपका यूपीएससी में ही पूछा गया 2014 में, यूपीएससी 2014 में पूछा गया। अब 54, which one of the following statement is true about bionomics. Bionomics के बारे में भी हम लोग पढ़ चुके हैं कि बायोनॉमिक्स सिमिलर है किसका, तो इकोलॉजी का। तो it means management of life, no, management of life से कोई लेना देना इससे नहीं है। तो फर्स्ट तो इनकरेक्ट हो गया, तो फर्स्ट इनकरेक्ट हो गया तो ऑप्शन को आप एलिमिनेट करके डायरेक्ट जा सकते हैं, तो सी हो गया डायरेक्ट ऑप्शन 54 का। It is synonymous with ecology, yes correct है। It stresses the value of natural system, यानी नेचुरल सिस्टम जो होता है उसके वैल्यू पे ये स्ट्रेस करता है, यानी जोड़ देता है, विच इन्फ्लुएंस ह्यूमन सिस्टम, तो ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। तो 54 का सी, ये यूपीएस, UPPCS 2001 में पूछा गया था क्वेश्चन। फिर 55 नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, in the context of ecosystem productivity marine upwelling zone are important. Marine upwelling zone बोल रहा है कि इंपॉर्टेंट होता है as they increases the marine productivity, क्योंकि वो मरीन प्रोडक्टिविटी को क्या करता है, इंक्रीज कर देता है बाय ब्रिंगिंग दी, क्यों इंक्रीज करता है मरीन प्रोडक्टिविटी को, तो अपवेलिंग आप समझ लीजिए क्या होता है कि ये मान लीजिए एक ओशियन है, ओशन में जब विंड चलेगा या किसी कारणवश जो है यहाँ का मान लीजिए वाटर यहाँ से हट जाता है, हट जाता है तो क्या होगा, जब यहाँ से हटेगा वाटर तो क्या होगा, यहाँ पे एक वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा, तो इसके कारण से इसको फिल करने के लिए नीचे वाला वाटर क्या होगा, ऊपर की ओर आएगा, तो इसी को बोलते हैं, इसी प्रोसेस को बोलते हैं अपवेलिंग। अपवेलिंग आइए जब नीचे से ऊपर की ओर आएगा तो क्या होगा, जो भी बॉटम में न्यूट्रिएंट सिंक है वो क्या करेगा, ये अपने साथ न्यूट्रिएंट को लेकर के आएगा, जिसके कारण से यहाँ पे क्या होगा, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं decomposer micro organism to the surface, बोल रहा है कि जब अपवेलिंग करेगा तो जो डिकम्पोजर माइक्रो ऑर्गेनिज्म है नीचे उसको सरफेस पे लाएगा, जिसके कारण से प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगा। तो ये कोई रीजन नहीं है, ये गलत है। Nutrient to the surface, yes nutrient को लेकर के आता है। फिर bottom dwelling organism to the surface, कोई मतलब नहीं है, उससे प्रोडक्टिविटी से कोई लेना देना नहीं है। तो न्यूट्रिएंट को लाता है सरफेस पे, जिसके कारण से प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होता है, तो केवल टू होगा, फिफ्टी फाइव का बी। तो ये यूपीएससी 2011 में पूछा गया क्वेश्चन। अब 56 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि ये बोल रहा है कि इन दी ग्रासलैंड इकोसिस्टम, यानी जो ग्रासलैंड इकोसिस्टम में होता है वहाँ पे ट्री जो है कभी भी रिप्लेस नहीं कर सकता ग्रास को। जब इकोलॉजिकल सक्सेशन होता है, जो कि हम लोग इकोलॉजिकल सक्सेशन पढ़े हैं ना कि जहाँ पे कुछ नहीं होगा और वहाँ से जा कर के क्या होगा, एक क्लाइमैक्स कम्युनिटी बना लेगा, यानी पाइनर कम्युनिटी से जा कर के क्लाइमैक्स कम्युनिटी बन जाएगा। तो लेकिन यहाँ पे ग्रासलैंड को रिप्लेस नहीं कर पाएगा ट्री ग्रासलैंड इकोसिस्टम में, ऐसा क्यों? तो इसका मेन कारण इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी ग्रासलैंड इकोसिस्टम इसलिए क्रिएट हुआ है क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी पहले ट्री था, लेकिन यहाँ पे किसी कारण से क्या हुआ, फायर के कारण से या वाटर स्कैरसिटी के कारण से क्या हुआ कि ट्री ख़त्म हो गया। यहाँ से ट्री ख़त्म हो गया तो अब क्या बचा है यहाँ पे, केवल ग्रास हुआ, ग्रास। अब ग्रास क्या करेगा, अब ग्रास जो रिप्लेस किया है, यानी यहाँ पे ग्रास जो केवल बचा है, ये क्या करेगा, ये वाटर को होल्ड नहीं कर पाएगा। होल्ड नहीं कर पाएगा तो यहाँ पे जितना इनफ जो जितना अमाउंट चाहिए वाटर का वो वाटर मिल नहीं पाएगा ट्री को ग्रो करने के लिए। और प्लस में यहाँ पे जब वाटर होल्ड भी नहीं कर पाएगा तो क्या होगा कि जितने भी न्यूट्रिएंट्स होगा, न्यूट्रिएंट्स क्या होगा, वॉश हो जाएगा वहाँ से, यानी इसको फिर सपोर्ट नहीं कर पाएगा, ट्री को सपोर्ट नहीं कर पाएगा, ट्री इकोसिस्टम को। इसलिए जब भी ग्रासलैंड इकोसिस्टम हो गया उसे कभी भी रिप्लेस नहीं कर पाएगा कौन, ट्री इकोसिस्टम। और जो बाकी का थोड़ा बहुत वाटर बचेगा भी तो वो क्या करेगा, ग्रास खुद एब्जॉर्ब कर लेगा और वो श्रब्स के पास नहीं जा पाएगा, श्रब्स के पास नहीं जा पाएगा तो वो ऑब्वियस है उसको फिर रिप्लेस नहीं कर पाएगा, और रिप्लेस नहीं कर पाएगा तो फिर ट्री इकोसिस्टम नहीं वहाँ पे आ पाएगा, यानी ग्रासलैंड इकोसिस्टम ही रह पाएगा। तो यहाँ पे आप ऑप्शन देखिए कि इंसेक्ट एंड फंजाई नहीं, इसे कोई लेना देना नहीं, limited sunlight and paucity of nutrient ये भी गलत है, water limits and fire, yes water limit और फायर के कारण से क्या होगा, वो फिर से वहाँ पे ट्री इकोसिस्टम नहीं आ पाएगा। तो ये U P S C two thousand thirteen में ये क्वेश्चन पूछा है। अब देखिए fifty seven number question, which one of the following is the correct sequence of phases of biotic succession. तो बायोटिक सक्सेशन जो होता है बहुत सारे फेजेज में होता है, तो ये हम लोग नहीं पढ़े थे बायोलॉजिकल सक्सेशन में, इकोलॉजिकल सक्सेशन में, लेकिन यहाँ पे हम लोग पढ़ लेते हैं कि सबसे पहले बायोटिक सक्सेशन में जो होता है, जो जो हमारा पाइनर स्पेसीज होता है, जो वहाँ पे बेयर बेयर यानी रॉक हो गया, वहाँ पे कुछ कोई भी नहीं रहता है, शुरू में कोई कम्युनिटी नहीं रहता है, यानी कोलोनाइज नहीं रहता है, तो वो होता है न्यूडेशन स्टेज। उसके न्यूडेशन के बाद होता है वहाँ पे माइग्रेशन, यानी कोई सीड उड ला करके वहाँ पे गिरा देगा, तो माइग्रेशन स्टेज हो गया। उसके बाद होता है इसेसिस, इसेसिस के बाद में फिर क्या होगा, रिएक्शन स्टेज, रिएक्शन स्टेज। अब फाइनली जब क्लाइमैक्स कम्युनिटी हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, स्टेबलाइजेशन, स्टेबलाइजेशन स्टेज। तो ये आपको याद रखना है कि बायोटिक सक्सेशन जो होता है उसमें सबसे पहले होता है न्यूडेशन, उसके बाद माइग्रेशन, उसके बाद इसेसिस, उसके बाद रिएक्शन, उसके बाद में स्टेबलाइजेशन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यूडेशन के बाद migration, migration, ecdysis, reaction, stabilization. तो 57 का ए हो गया आंसर। ये आपका UPPCS 2016 में पूछा है। अब 58 नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं, the entire sequence of community that successively change in a particular area called. तो इकोलॉजिकल सक्सेशन में हमने क्या बोला था कि यहाँ पे एक बेयर रॉक है, बेयर रॉक पे सबसे पहले क्या आएगा, लाइकन एंड मोसेस आएगा, लाइकन एंड मोसेस, लाइकन एंड मोसेस के बाद में क्या आएगा, कुछ ग्रासेस आएगा, ग्रासेस के बाद श्रब्स एंड हर्ब्स आएंगे, हर्ब्स, प्लांट आएंगे, स्मॉल स्मॉल प्लांट्स, उसके अंदर क्या आएगा, फिर ट्री आएगा, कुछ ट्री आएगा, उसके अंदर फिर फॉरेस्ट बन जाएगा। तो इस तरह से सक्सेशन होता है। तो क्या हो रहा है, ये स्टेज के बाद में ये स्टेज आया, ये स्टेज के बाद में ये आया, ये आया, ये आया, इस तरह से स्टेजेज, स्टेज के बाद स्टेज, यानी एक कम्युनिटी क्या कर रहा है, दूसरे कम्युनिटी को रिप्लेस कर रहा है। यानी ये कम्युनिटी था पहले बेयर, उसके अंदर इसको क्या कर दिया, इसको रिप्लेस किया किसने, ये, तो ये रिप्लेस कर दिया, इसको फिर ये रिप्लेस कर देगा, फिर इसको ये रिप्लेस कर देगा, फिर इस तरह से क्या हो रहा है, कम्युनिटी रिप्लेस कर रहा है एक दूसरे को। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं, जो प्रोसेस हो रहा है ये, इस प्रोसेस को बोलते हैं इकोलॉजिकल सक्सेशन, सक्सेशन। और जो स्टेजेज इन्वॉल्व होता है, जो स्टेजेज इन्वॉल्व है, स्टेजेज यानी पहला स्टेज हो गया, दूसरा स्टेज हो गया, तीसरा स्टेज हो गया, चौथा स्टेज हो गया, पाँचवा, छठा, सातवां, इस तरह से जो स्टेजेज इन्वॉल्व कि इसके बाद ये आएगा, इसके बाद ये आएगा, इसके बाद ये आएगा, ये जो स्टेजेज इन्वॉल्व है, ये स्टेजेज को बोलते हैं, यानी सिक्वेंस को बोलते हैं। स्टेजेज या सिक्वेंस जो इन्वॉल्व है, इस सिक्वेंस को बोलते हैं सीयर, एस सी आर ई। तो यहाँ पे देख सकते हैं द एंटायर सीक्वेंस, जो entire sequence of a community that successively change, यानी एक कम्युनिटी क्या कर रहा है, दूसरे चेंज को चेंज कर रहा है, यानी इस सीक्वेंस को क्या बोलेंगे, इस पूरे सीक्वेंस को क्या बोलेंगे, किसी एक पर्टिकुलर एरिया में जो चेंजेज आ रहा है, क्या इसको इकोलॉजिकल सक्सेशन बोलेंगे? नहीं, क्यों? क्योंकि इस प्रोसेस को बोलते हैं इकोलॉजिकल सक्सेशन, ना कि इंटायर सीक्वेंस को बोलते हैं। तो सीक्वेंस को क्या बोलेंगे, सीयर बोलेंगे। तो 58 का क्या हो गया, बी। तो ये 2020 वाली जो एग्जाम हुई थी UPPCS का, उसमें ये क्वेश्चन पूछा है। तो आप देख सकते हैं कितना कंसेप्चुअल क्वेश्चन है ये, कि आप इस दोनों में कंफ्यूज हो जाएंगे, इकोलॉजिकल सक्सेशन और सीयर में। तो सीयर होता है जो सीक्वेंस होता है उसको सीयर बोलते हैं, जो प्रोसेस होता है उसको इकोलॉजिकल सक्सेशन बोलते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। अब हम लोग पढ़ते हैं 59 नंबर क्वेश्चन कि which one of the following is the correct order of biological organisation ranging from ऑर्गेनिज्म टू बायोस्फीयर। तो हम लोग पढ़े हैं ऑलरेडी कि बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है उसको वेरियस लेवल में तोड़ दिया गया है। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का कहाँ से, ऑर्गेनिज्म से बायोस्फीयर। तो यहाँ पे आप देखिए कि सबसे पहले हम लोग क्या हो गया कि पॉपुलेशन हो गया, यानी इंडिविजुअल से पॉपुलेशन बना, पॉपुलेशन से फिर क्या बनेगा कम्युनिटी, कम्युनिटी से फिर क्या बनेगा इकोसिस्टम, इकोसिस्टम से क्या बनेगा बायोम, बायोम मीन्स लैंडस्केप। तो वही यहाँ पे देखिए कि पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन के बाद ही इकोसिस्टम आ गया, इन पॉपुलेशन के बाद क्या होना चाहिए था कम्युनिटी, तो ये वाला तो ऑप्शन गलत हो गया। फिर यहाँ पे देखिए लैंडस्केप सबसे पहले नंबर आ गया, लैंडस्केप मतलब क्या जी बायोम का बात कर रहा था, ये गलत हो गया। फिर पॉपुलेशन, पॉपुलेशन के बाद कम्युनिटी, कम्युनिटी के बाद कौन सा इकोसिस्टम, इकोसिस्टम के बाद लैंडस्केप मीन्स बायोम, बायोम। आ यहाँ पे देखिए सी सॉरी डी, पॉपुलेशन के बाद लैंडस्केप आ गया, तो ये भी गलत हो गया, तो बचा कौन सा सी, तो 59 का हो गया सी। तो आप देखिए यूपीपीसीएस 2017 में पूछा गया क्वेश्चन। अब एक लास्ट क्वेश्चन बचा है, consider the following statement about ecosystem. Ecosystem के बारे में ही पूछ रहा है कि the production at the autotroph level is said to be the primary productivity. Yes, हम लोग प्राइमरी प्रोडक्टिविटी पढ़े हैं कि जो ऑटोट्रॉफ लेवल पे जो प्रोडक्शन होता है इसको क्या बोलेंगे primary productivity. Yes correct. Secondary productivity refers to the productivity at heterotrophs level, यानी जो डिपेंडेंट है किस पे है ऑटोट्रॉफ्स पे, उसको क्या बोलेंगे हेटेरोट्रॉफ्स। तो ये क्या हो गया सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी, ऑब्वियस है ये करेक्ट है, तो दोनों का दोनों करेक्ट है, तो सी हो गया। तो सिक्सटी का क्या हो गया सी। ये आपका UPPCS 2016 में पूछा गया, 17 में पूछा गया सॉरी, तो 60 का सी। तो इस तरह से जितना भी हम लोगों ने बेसिक पढ़ा था, जितना भी यानी जो भी छोटे से बड़े कंसेप्ट था, सारे हमने क्लियर करने की कोशिश की है यहाँ पे। और इस तरह से जितने भी स्टेट पीसीएस में थे नॉर्थ इंडिया के, चाहे वो राजस्थान स्टेट पीसीएस हो, छत्तीसगढ़ स्टेट पीसीएस हो, झारखंड पीसीएस हो, यूपी पीसीएस हो, बीपीएससी हो, जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे जितना भी हम लोगों ने पढ़ा, जो भी क्वेश्चन आए सारे हम लोगों ने डिस्कस किया। और इस तरह से देखते रहिए। और अगर आपको कोई भी डाउट लगे तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। और पीडीएफ के लिए आप Telegram का नीचे लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जा कर के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, आप खुद से भी सॉल्व कर सकते हैं इसको। और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।